Property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये चैनल आपको फाइनेंशियल एडवाइस के साथ साथ रियल एस्टेट में एक्सपर्ट एडवाइस और रियल एस्टेट में ट्रेनिंग देने का प्रोग्राम करता है। मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate books का ऑथर एंड मोटिवेशनल स्पीकर। आज का जो टॉपिक है फाइनेंशियल अवेयरनेस को लेके है। फाइनेंशियल अवेयरनेस में मैंने लिखा है INTELLIGENT लोनर या Creditor. बैंक में इनको Creditor कहते हैं, जो आदमी loan लेता है। ये मैं 3-4 दिन पहले किसी मोटिवेशनल स्पीकर की वो सुन रहा था, वीडियो सुन रहा था, उसमें उसने बताया कि जो credit कार्ड है वो बेवकूफ़ लोग लेते हैं। गंजा सा है, मोटिवेशन स्पीकर है, तो वो कह रहे हैं जी जो credit का मतलब ही उधार है। नीम हकीम खतरा जान, little knowledge is always a dangerous thing. हमेशा ही जो कम ज्ञान है वो कहीं ना कहीं आपको नुकसान करता है। जो वो मोटिवेशन स्पीकर भाई साहब कह रहे हैं कि credit कार्ड जो लेता है आदमी वो मतलब बहुत नीचे लेवल का आदमी हो सकता है, उसका दिमाग नीचे लेवल का हो सकता है या उसका फाइनेंशियल लेवल है बहुत नीचे है। दोस्तों नहीं, यदि आप credit कार्ड भी लेते हो तो credit कार्ड का यदि आप सदुपयोग करते हो तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ आती है? जब हम पैसे का सदुपयोग नहीं करते, उसको बेहतर तरीके से यूज़ नहीं करते। यदि हम उसको बेहतर तरीके से यूज़ करते हैं तो कोई भी loan बुरा नहीं, कोई भी उधारी बुरी नहीं है। credit कार्ड को यदि आप ढंग से उसके पैसे को यूज़ करो और आपको जब आपके पास पैसे आए उसके वापस कर दो तो ठीक है। हाँ, वो ब्याज तो ज़रूर लेते हैं। ये भी मैंने देखा है कि जो credit कार्ड है कई बार हम जब किसी की पेमेंट लेट हो जाती है तो उस पर 2.5%, 30-30% ब्याज भी वो लेते हैं। ये बहुत खतरनाक मतलब चीज़ है ये। तो आपने ब्याज देने से बचना है। यदि आप credit कार्ड की पेमेंट लेने से उसको जल्दी रीपेमेंट उसकी कर देते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं। credit कार्ड कई बार हमें बाहर लिए कोई चीज़ शॉपिंग करनी है, कोई और चीज़ें लेनी है, credit कार्ड में उनके में उसका भी योगदान रहता है। credit कार्ड इतना बुरा नहीं है। उसके बिना मैंने रियल एस्टेट में ये बताना चाहता हूँ, जो उधार लेने वाला, मैं 2-3 साल में ऐसे कई केस देख चुका हूँ जिन्होंने loan लेके बहुत पैसा कमाया है। पहले तो मैंने कुराली वाला एक केस दिया था आपको कि कुराली में कोई बंदा यहाँ पर नौकरी करता था प्राइवेट और उसकी सैलरी 50,000 के आसपास थी।
तो वो प्रॉपर्टी डीलरों के पास बैठता था, तो प्रॉपर्टी डीलरों के पास बैठने बुठने में तो उसको प्रॉपर्टी डीलर कहने लगे कि यार एक प्रॉपर्टी मिलती है, ये क्या तुम ले सकते हो? वो क्योंकि उसके टाइट हुई लगी होती है जैसे मेरे लगी हुई है। तो वो कहता नहीं नहीं मेरी तो सैलरी 50,000 है, मैं कहाँ से ले लूँगा, मेरे पास तो पैसे नहीं है। तो कहते यार ठीक है तेरे पास पैसे नहीं, तेरी जो सैलरी स्लिप है उसके अगेंस्ट तेरे को loan तो मिल सकता है बैंक से। कहते ये मैं ट्राई कर लेता हूँ। तो उसने ट्राई किया, उसको loan सैंक्शन हो गया और 25 लाख रुपए का उसने मकान लिया था। 1 लाख रुपया commission plus registry plus other expenses जो भी 26 लाख में उसको पड़ा। ठीक है जी। तो 26 लाख रुपए में मकान जब उसने ले लिया और लेने के बाद रजिस्ट्री करवाई, वो पुरानी बिल्डिंग थी। जब उसने पुरानी बिल्डिंग तोड़ी तो उसमें से 3 शोरूम निकल गए, 3 दुकानें निकल गई। तो 3 बड़ी दुकानें निकलने के बाद जब वो बेचना, मतलब उसको लोगों ने पूछा कि यार ये प्रॉपर्टी बेचना चाहते हो, क्योंकि जब खरगोश झाड़ियों में बैठा है तो उसके पीछे कोई नहीं लगता, वो किसी की नज़र नहीं पड़ता। जब खरगोश झाड़ियों से निकल जाए, काव उसके नीचे, उसके पीछे काव भी लग जाता है, बाज भी लग जाता है, शिकारी भी लग जाता है, कुत्ता भी लग जाता है उसको पकड़ने के लिए। इसी तरीके से ये मकान हुआ। जब ये खंडर पड़ा था तो किसी ने ध्यान नहीं दिया। जब ये तोड़ के इसमें दुकानों की नींव भर दी तो 3 दुकानें निकल गई। तो 3 दुकानें जब उसके पास खरीदने के लिए लोग आने लगे तो उसने बड़े उससे 50 लाख रुपया मांगा कि इन्होंने 50 देना नहीं तो मैंने मकान बेचना नहीं, क्योंकि loan का मकान है, क्या दिक्कत है, किश्ती जानी है ना। तो वो लोग उसको 45 लाख रुपया देगी विद इन 6 मंथ। ये 6 महीने में 26 लाख का जो लिया, 45 लाख रुपया उसको मिल गया, 19 लाख रुपया कमाया। तो क्या ये loan बुरा है? क्या ये credit बुरा है? आपने देखना है कि आप जो डेट ले रहे हो, आप जो कर्ज ले रहे हो, वो कर्ज किस तरीके का ले रहे हो, वो गुड डेट है या बैड डेट है। अभी दूसरी एग्जांपल मैं बताता हूं आपको मानकपुर खेड़े की। तो वहां पर मेरी टीम का मेंबर संजीव, मैंने उसको कहा कि ये मकान देख ले यार, पुराना मकान था बना हुआ और बिल्कुल कमर्शियल मकान मिलता था 22 लाख में। 22 लाख में मिला तो मैंने कहा तू सरकारी नौकर है, तेरे को loan मिल सकता है, loan ले ले। पता नहीं क्यों गांव की वजह से या किसी और तरीके से उसने लिया नहीं। तो हमने जो मकान 22 लाख में लिया था हमने आगे किसी को दे दिया उसमें। तो उस बंदे ने loan लेके पेमेंट करी। loan लेके पेमेंट करने के बाद हमें 5 लाख रुपया प्रॉफिट देने के बाद आज वो मकान 70 लाख रुपए से ऊपर का हो चुका है। उसका कारण ये है कि उसका ऐसे 60 फीट रोड पर फ्रंट लग रहा था और ये पीछे से इस तरीके का मकान था, इस तरीके का मकान था। तो इस तरीके से उसने 3 शोरूम निकाल दिए और ये बाकी दुकानें निकल गई। तो ये यदि हमने 22 लाख रुपए का मकान या 30 लाख रुपए में मकान ले लो loan लेके, तो एक साल में 70 लाख रुपए का हो जाए तो आपको क्या चाहिए यार।
प्रॉब्लम कहाँ है? प्रॉब्लम हमारे माइंडसेट में है, क्योंकि हमें कहा गया कि आपने रिस्क के स्पेलिंग भी नहीं पढ़ने, रिस्क ज़िंदगी में लेना ही नहीं, loan लेना ही नहीं। loan ले लो, मैं कहता हूँ loan लो, पैसे के यदि आप दूसरे के पैसे से पैसा कमा लो तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। समझदार आदमी वही है जो अपनी गलतियों से सीखने के बजाय दूसरों की गलतियों से सीखे और अपने पैसे के बजाय दूसरों के पैसा यूज करके पैसा कमाए। ये जो OPM है, OPM का कंसेप्ट भी यही है, OPM other people's money. इसमें भी अदर पीपल मनी है, मतलब 5 लाख रुपया उसके पास था, 20 लाख रुपया बैंक का पैसा, इसमें 22 लाख रुपए का था मकान था, 27 का उसको दिया, उसमें 5-6 लाख 7 लाख अपने पास से लगाया होगा, 20 लाख रुपया बैंक से loan लिया, और बैंक से loan लेने के बाद ये 70 लाख का हो गया, ये इसने 45 लाख का बेच दिया। तो ये बुरा नहीं है, loan लेना बुरा नहीं है, लेकिन loan का सदुपयोग करना बहुत बड़ी कला है। जब पैसा हमारे पास आता है तो हमने उसको संभालना है, अच्छे तरीके से देखना है। ये इस तरीके से नहीं करना कि यार डरा के रखो लोगों को कि हम तो रिस्क के स्पेलिंग भी नहीं पढ़ने। मेरा एक साथी है आशमनी बंसल सरहंद में, वो कहता है जी मैं तो रिस्क के स्पेलिंग भी नहीं पढ़ता। वो तो पंगा क्या है, वो सारी उम्र रिस्क में ही चल रहा है। जो आदमी कभी ज़िंदगी में रिस्क नहीं लेता वो सारी उम्र ज़िंदगी उसकी रिस्क में निकल जाती है, आखिरी उम्र जो उसकी वो भी रिस्क में रहती है। जो आदमी रिस्क लेता है और रिस्क को मैनेज कर लेता है वो आदमी इंडिपेंडेंट हो जाता है, पैसे के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहता वो। सो आपने फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस कैसे गेन करनी है, आर्थिक आज़ादी कैसे गेन करनी है, इस तरीके की मैनेजमेंट करके। सो दोस्तों उम्मीद है ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। आप इसको वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, दोस्तों के साथ चर्चा कर सकते हो। कोई सवाल हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, किसी नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो ताकि इस तरीके की वीडियो आपके पास से मिस ना हो जाए। INTELLIGENT लोनर या Creditor होना कोई बुरी बात नहीं। गुड डेट बैड डेट, ये मैं पहले भी एक वीडियो दे चुका हूं। यदि आपका डेट गुड है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं। यदि आपने पैसा लेके अपने मकान पर लगा लिया, शादी पर लगा लिया, बड़ी गाड़ी पर लगा लिया, ये सारा बैड डेट हो जाता है फिर, मतलब इसमें हमें नुकसान होता है। एसेट पर पैसा लगाओगे तो पैसा आपके लिए काम करेगा, लायबिलिटी पर पैसा लगाओगे तो पैसे के लिए आपको काम करना पड़ेगा। आज के लिए इतने, बहुत जल्द नए टॉपिक के साथ आपके सामने Rajwant Singh Mohali, आपका दोस्त, आपका होस्ट। Thank you.